हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं मार्केट से भी बढ़िया garlic bread. आज हम ये दो तरीके से बनाएंगे, स्टफ्ड garlic bread और विदाउट स्टफिंग। इसलिए आप इस मेरी वीडियो को एंड तक देखिएगा। वीडियो पसंद आए लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए बनाते हैं garlic bread. Garlic bread बनाने के लिए सबसे पहले मैं ले रही हूँ मेल्टेड बटर, जो घर में हमारे पास इजीली अवेलेबल होता है, बस वही है। बस हमें इसे रूम टेम्परेचर पर लेना है ताकि ये बहुत सॉफ्ट रहे, इसे मिक्स करने में कोई प्रॉब्लम नहीं हो। अब इसमें आप डालिए खूब सारा चॉप्ड गार्लिक। गार्लिक आप बिल्कुल मोटा मत रखिएगा, फाइनली चॉप कीजिएगा ताकि इसके चंक्स नहीं मुंह में आए, बट फ्लेवर खूब अच्छे से आए। और इसे हम बटर के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि ये एक स्मूथ बैटर बन जाए। देखिए अच्छे से मिक्स हो गया है अब ये। अब इसमें हम थोड़ी सी सीजनिंग ऐड करेंगे। ये मिक्स्ड हर्ब्स हैं जैसे ऑरिगेनो, चिली फ्लेक्स, जो भी आपके पास हो आप ज़रूर ऐड कीजिए। चिली फ्लेक्स आप अपनी मर्ज़ी से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर स्पाइसी पसंद करते हैं तो थोड़ा सा चिली फ्लेक बढ़ा दीजिए। और डालेंगे खूब सारा हरा धनिया। हरा धनिया इसमें बहुत ज़रूरी है क्योंकि एक बहुत अच्छा एक फ्लेवर डेवलप कर देता है ये। और देखिए देखने में भी कितना अच्छा लग रहा है ना बेटर, और इसलिए आप हरा धनिया ज़रूर ऐड कीजिए। अगर ज़्यादा पसंद करते हैं तो ज़्यादा भी डाल देंगे ना तो इसका फ्लेवर बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। अब एक ब्रेड स्लाइस लेंगे जिसपे हमने इस बैटर को अच्छे से स्प्रेड कर देना है। बच्चे कभी भी garlic bread की ज़िद कर लेते हैं, बट कभी सर्कमस्टांसेस ऐसे होते हैं कि आप मार्केट से ऑर्डर नहीं कर पा रहे हैं या ब्रेड बनाने का टाइम नहीं है, तो इस तरह से आप garlic bread बना के बच्चों को देंगे ना तो उन्हें बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा कि ये मार्केट से नहीं लाए हैं, और क्योंकि इसके फ्लेवर ही वैसे हैं जो सेम मार्केट जैसी garlic bread में होते हैं। और है ना इंस्टेंट, झटपट बनेगा। देखिए दोनों पे मैंने अच्छे से वो जो बैटर हमने बनाया था वो स्प्रेड कर दिया है। अब डालेंगे थोड़ा सा मोज़रेला चीज़। ये भी इजीली आजकल ऐसे ही मार्केट में पैक्स मिलते हैं। ये ना हो तो आप वो ग्रेट करने वाला आता है ना मोज़रेला चीज़, जिसे हम पिज़्ज़ा चीज़ भी कहते हैं, बस वही है। इसे भी आप अगर ज़्यादा चीज़ी पसंद करते हैं थोड़ी क्वांटिटी ज़्यादा डाल दीजिए। दोनों पे देखिए मैंने अच्छे से लगा देना है ताकि कोई भी कसर नहीं रहनी चाहिए हमारे garlic bread में। और जब बच्चे खाएं ना वो यही कहें कि हमें जो पहले खाते थे वो नहीं चाहिए, जो आज बनाई है वो वाली चाहिए। दूसरे स्लाइसेस को कवर कर देंगे और एक जो हमने पहले एक garlic bread बनानी है उसमें मैं थोड़ी सी टॉपिंग्स ऐड कर रही हूँ, जैसे कॉर्न्स। अब वेजेस आप अपनी मर्जी से डाल सकते हैं ना, कैप्सिकम, कैरेट, अनियन, जो आपके पास है अवेलेबल हो। ये फिलिंग वाली हम garlic bread बनाएंगे। देखिए मैंने यहाँ पे कॉर्न्स डाले थे, कैप्सिकम, चीज़, और इसे दोनों को हमने कवर कर देना है दूसरे स्लाइस से। अब वही बैटर जो गार्लिक का और हमने बटर का बनाया था वो थोड़ा सा हम इसके टॉप लेयर पे करेंगे ताकि हर एक बाइट में ना इसका फ्लेवर भी खूब अच्छे से आए और इसकी खुशबू भी बड़ी अच्छी आती है इस ब्रेड की ना। ये देखिए अच्छे से मैंने इसकी टॉप लेयर कवर कर दी है बटर से।
यहाँ मैंने अब एक नॉन स्टिक तवा लिया है। आपके पास कोई भी नॉन स्टिक तवा है, नॉर्मल तवा है, कढ़ाई है, वो आप यूज़ कर सकते हैं। उस पर मैंने थोड़ी सी ग्रीसिंग कर दी है बटर के साथ, ताकि ब्रेड जो है अच्छे से सौते हो जाए, कुक हो जाए। और ये सब सारी कुकिंग हम करेंगे लो फ्लेम पे, ताकि ब्रेड जले नहीं और अंदर जो हमने बटर और प्रोसेस चीज़ डाला है वो अच्छे से मेल्ट होने के लिए उसको टाइम मिल सके। ये देखिए, इस तरह से हम इसको थोड़ा थोड़ा प्रेस करते रहेंगे ताकि ब्रेड में क्रंचीनेस आ जाए, एक कुक हो जाएगा ब्रेड अंदर से, प्रॉपर हीट जनरेट होगी ना लो फ्लेम पे, तो जो चीज़ है वो अंदर से ईजिली मेल्ट होगा। साइड से भी थोड़े थोड़े से हम क्रस्ट भी आ जाए, इसलिए हम ग्रीसिंग करते रहेंगे। देखिए है ना बड़ा इजी स्नैक, क्योंकि बच्चे जब भी बोलें झटपट बन जाता है और सब सामान हमारे पास घर में होता है। ब्रेड आपको आराम से मिल जाएगी, गार्लिक होता है, बटर होता है और फ्लेवर बिलीव मी बहुत टेस्टी। बच्चों को कभी भी बना के दे सकते हैं, जब भी उनका मन करे आप उनको ये बना के देंगे ना, वो बाजार की बिल्कुल भूल जाएंगे। अब हम इसको दोनों तरफ से अच्छे से रोस्ट कर लेते हैं। देखिए साइड बड़ा अच्छा कलर आ जाता है ना, बहुत देखने में भी बहुत लुक वाइज भी बहुत अच्छा लगता है और टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। बस आप इसे साइड से ग्रीस करते रहिए ताकि ये बिल्कुल हार्ड नहीं होनी चाहिए, एकदम सॉफ्ट रहे और अच्छा सा एक कलर इन्हांस हो, टेक्सचर इसका आ जाए, तो इसलिए थोड़ा थोड़ा सा हम बटर लगाते रहेंगे। अब इसके ऊपर मैं थोड़ा सा ना गार्लिक भी डाल देती हूँ कि एक तरफ हमने गार्लिक का मिक्सचर लगा दिया था तो मैंने दूसरी साइड पे भी थोड़ा सा गार्लिक लगा दिया है। अगर आप ज़्यादा गार्लिक खाना पसंद नहीं करते हैं तो थोड़ा गार्लिक डाल दीजिए, उससे भी बहुत अच्छा एक फ्लेवर आ जाता है, एक खुशबू आ जाती है। अगर आप ज़्यादा गार्लिक पसंद करते हैं तो बेस्ट है, जितना मर्जी गार्लिक डालिए इसमें। देखना है कलर कितना मज़ेदार हो गया है ना, एकदम ब्रेड अच्छे से रोस्ट हो गई है। और वो जो हमने ऊपर गार्लिक का बैटर डाला था उसमें कोरिएंडर के जो लीव्स हैं वो कितने सुंदर लग रहे हैं, ग्रीन ग्रीन एकदम देखने में लुक वाइज ही बहुत अच्छा लग रहा है। और हर बाइट में हमें गार्लिक का फ्लेवर मिलेगा। ये अच्छे से अब कुक हो चुके हैं। ये देखिए मैं आपको चीज़ दिखाती हूँ खोल के कि अंदर से, ये देखिए अंदर से जो हमारा प्रोसेस चीज़ था वो मेल्ट हो चुका है, है ना मज़ेदार। चलिए अब इसको मैं कट करके दिखाती हूँ आपको। इसे आप अपनी फिंगर साइज में काट लीजिए, ट्रायंगल में काट लीजिए, जैसे आपके बच्चे खाना पसंद करते हैं आप इसे उस तरह से कट कर सकते हैं। देख रहे हैं ना मज़ेदार, इस पूरा हमारा जो प्रोसेस चीज़ था वो अच्छे से मेल्ट हो गया है और एकदम से ये जैसे ये देखिए, ओ वाह, इट्स यम्मी, बिलीव मी। आप एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। आप मार्केट की वो महंगी वाली garlic bread भूल जाएंगी क्योंकि इतना इजी और टेस्टी फ्लेवर है ये कि वही सेम चीज़ सेम फ्लेवर हमें घर बैठे मिल जाएगा, तो हम बाज़ार की इतनी महंगी महंगी गार्लिक ब्रेड्स क्यों खाएं।
ब्रेड आप अपनी मर्ज़ी से कोई भी आप चूज़ कर सकते हैं। ये देखिए, मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। ये हमारी फिलिंग वाली जो हमने बनाई थी, ये वो है। ये देख रहे हैं ना कितना बढ़िया। और इसमें प्रॉपर फ्लेवर्स आ रहे हैं कैप्सिकम के, कॉर्न्स के। आप अपने मनपसंद वेजेस डाल सकते हैं। हो गई तैयार हमारी garlic bread घर में और बहुत ही कम पैसों में और बहुत ही हेल्दी। आप इसे एक ट्राई ज़रूर कीजिएगा और अपने एक्सपीरियंसेस Divya's Kitchen में शेयर करना मत भूलिएगा। ज़रूर बताइएगा कि आपको ये ब्रेड कैसी लगी। अच्छे लगी तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you, thanks for watching Divya's Kitchen.